दोस्तों, क्या लाखों लोगों की तरह आप भी ऐसा मानते हैं कि kidney stone यानी gurde ki pathri केवल पानी पीने से निकल सकता है? अगर ऐसा है तो मेरा आज का वीडियो आपके लिए एक आई ओपनर होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Amit Gupta आपके सामने लाया हूँ एक बहुत डिफ़िकल्ट केस जो कि सर्जिकल था, वो homeopathy से ठीक हो गया, Grade-3 hydronephrosis. चलिए पहले जानते हैं hydronephrosis होता क्या है। hydronephrosis एक बीमारी है, ये kidney की बीमारी है। इसमें kidney में सूजन होती है। hydronephrosis ये दो शब्दों से मिलकर बना है, हाइड्रो यानी वाटर या लिक्विड या fluid, nephrosis related to kidney या kidney की बीमारी। तो hydronephrosis तब होता है जब किसी कारण से kidney में फिल्ट्रेशन तो हो रहा है लेकिन वो urine बाहर नहीं आ रहा, या तो स्टोन की वजह से, या ट्यूमर की वजह से, या स्ट्रक्चर की वजह से, या किसी न्यूरोलॉजिकल फैक्टर की वजह से, या न्यूरोलॉजिकल या न्यूरोलॉजिकल कॉज की वजह से urine पूरी तरह से बाहर नहीं निकल रहा या बिल्कुल बाहर नहीं निकल रहा। ऐसे में क्या होता है कि जिस ओर से, जिस ओर ये blockage होता है उधर की kidney में सूजन होनी शुरू हो जाती है। hydronephrosis नॉर्मली चार ग्रेड का होता है, ग्रेड वन, टू, थ्री और फोर। नॉर्मली ग्रेड और वन और टू को मेडिकल माना जाता है, ये दवाइयों से ठीक हो जाता है। Grade-3 और फोर सर्जिकल कैटेगरी में आते हैं। आज से लगभग दो महीने पहले मुझे एक महिला ने फ़ोन किया। उन्होंने मुझे कहा कि उनके हस्बैंड को कुछ kidney की प्रॉब्लम है, तो मैं क्या इलाज कर सकता हूँ? मैंने कहा ठीक है। उनके मैंने अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट मंगवाई, उसमें था Grade-3 hydronephrosis. इस पेशेंट को स्टोन की हिस्ट्री रही है, तो उनको लगा कि इस बार भी स्टोन होगा, तो उन्होंने पॉपुलर बिलीफ की तरह ढेर सारा पानी पीना शुरू किया। इतना पानी पिया कि इनके kidney ki sujan ग्रेड वन से ग्रेड टू से Grade-3 पहुंच गई, Grade-3 hydronephrosis. और जैसे जैसे वो ज़्यादा पानी पीते गए वैसे वैसे उनके पेट में सूजन और kidney वाले एरिया में पर्टिकुलरली उनको सूजन और भारीपन बढ़ता चला गया। फिर जब इन्होंने अल्ट्रासाउंड कराया तो Grade-3 hydronephrosis निकला, तो ये पैनिक हो गए। इन्होंने रेलिवेंट डॉक्टर्स, यूरोलॉजिस्ट, नेफ्रोलॉजिस्ट और फिजिशियन से इन्होंने कंसल्ट किया। हर किसी ने कहा कि ये सर्जिकल केस है और ये बिना ऑपरेशन के ठीक नहीं हो सकता। ये परेशान हो गए। अब चूंकि कोरोना काल चल रहा है तो हर कोई हॉस्पिटल और डॉक्टरों के चक्कर से, ऑपरेशन के चक्कर से बचना चाहता है। इनके साथ भी ऐसा था। ये भले hydronephrosis को ना जाने लेकिन कोरोना को जानते थे। hydronephrosis क्या है, क्या खतरा है, इन्हें ज़्यादा नहीं पता था, लेकिन कोरोना के बारे में पता था कि ये जानलेवा है, अगर कोरोना हो गया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो इनके एक फ्रेंड ने बताया कि मेरे बारे में, वो मेरे पुराने पेशेंट हैं, कि इनके से आप, ये आप इनसे कंसल्ट करो, ये अगर ठीक होने लायक होगा तो ये homeopathy से ठीक कर देंगे।
तो फिर मैंने पेशेंट का केस लिया, केस टेकिंग करके रिपर्टराइज करके जब मैंने ये रिपर्टराइजेशन टेबल आपके सामने है, तो इसमें जो टॉप थ्री मेडिसिन आई वो आई आर्सेनिकम एल्बम, फॉस्फोरस और एपिस मेलिफिका। चूँकि पेशेंट थर्स्टलेस थे और बीमारी से तो परेशान थे ही, बीमारी को लेकर कंसर्न बहुत ज़्यादा थे, पैनिक थे, लेकिन ये अकेले रहना पसंद करते थे, रिजर्व रहना, अपने काम में रहना, बिजी रहना, इनको ज़्यादा कंपनी पसंद बिल्कुल नहीं थी। तो मैंने आर्सेनिक को हटा दिया। फिर फॉस्फोरस भी वैसा ही है, ये अपनी बीमारी की चर्चा हर जगह करते हैं, डिफ्यूजन नेचर के होते हैं, बहुत मिलनसार होते हैं, हर जगह मिलते जुलते हैं लोगों से, लेकिन ये भी इन पे अप्लाई नहीं था, तो मैंने उसे भी इग्नोर किया। थर्ड चॉइस थी एपिस मेलिफिका। एपिस मेलिफिका मैंने प्रिस्क्राइब किया। इसका रीज़न था कि चूंकि पेशेंट थर्स्टलेस थे, रिजर्व रहने वाले थे, हॉट पेशेंट थे, और इनके साथ ये था कि ये एपिस मेलिफिका hydronephrosis की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो मैंने प्रिस्क्राइब किया एपिस मेलिफिका सिक्स। सिक्स इसलिए क्योंकि अगर मैं हायर पोटेंसी प्रिस्क्राइब करता और अगर वो एग्रावेट होता तो प्रॉब्लम बढ़ सकती थी और कॉम्प्लिकेशन और ज़्यादा हो सकता था, तो मैंने सिक्स प्रिस्क्राइब किया। अब चूंकि इनकी kidney stone की हिस्ट्री भी रही है और मुझे सस्पेक्ट था most common cause kidney stone ही होता है hydronephrosis का, तो मैंने साथ साथ दिया इनको बर्बेरिस वल्गरिस मदर टिंचर, साथ में मैंने दिया मैकफॉस। मैकफॉस इसलिए क्योंकि अगर स्टोन हुआ और पेन बहुत ज़्यादा हुआ तो मैकफॉस उसके लिए सबसे अच्छी दवाई है। मैंने उनको एस ओ एस प्रिस्क्राइब किया कि जब दर्द हो तो ले सकते हैं गर्म पानी में घोल के। साथ साथ मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी था। सबसे पहले मैंने उनका पानी बंद कराया। kidney stone में मैंने पानी बंद कराया, है ना आश्चर्य की बात, लेकिन ये केस की डिमांड थी, केस का मैनेजमेंट था कि अब और अगर ज़्यादा पानी पीते तो उनकी जो hydronephrosis की परेशानी है और ज़्यादा बुरी हो सकती थी। तो मैंने पानी बंद कराया। मैंने उनको कहा कि आप कम से कम पानी पिएंगे, जितनी ज़रूरत है उतनी ही पानी पिए, उससे ज़्यादा पानी ना पिए। तो वन वीक के बाद जो मेरा फीडबैक आया उनका मेरे व्हाट्सएप पे, तो उन्होंने कहा कि यूरिन का फ्लो थोड़ा बढ़ा है और यूरिन थोड़ा सा गंदा होना शुरू हुआ है। क्या था कि जिस स्टोन में, जिस kidney में blockage था उस दर से बिल्कुल भी यूरिन नहीं आ रहा था, इसलिए जो दूसरे kidney से यूरिन आ रहा था वो बिल्कुल क्लियर था, क्लीन था। तो अब दूसरे से वो यूरिन आना शुरू हुआ मेडिसिन के इफेक्ट से, तो अब यूरिन गंदा होना शुरू हुआ और चूंकि यूरिन की क्वांटिटी बढ़ी तो फ्लो भी बढ़ा। मैंने उन्होंने कहा ठीक है एक वीक रुक जाओ, अगले वीक अल्ट्रासाउंड कराना। <clears throat> जब उन्होंने अगले वीक अल्ट्रासाउंड कराया तो जैसा मैं सस्पेक्ट कर रहा था, जैसा मैं डायग्नोस कर रहा था, kidney stone वो बाहर आ चुका था। ये बहुत ही राहत की बात थी। hydronephrosis का कारण kidney छोड़ चुका था लेकिन शरीर नहीं छोड़ा था।
अब होम्योपैथी की असली परीक्षा थी। चूँकि उसका साइज़ छः एम एम से ज़्यादा था, और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि तीन एम एम या उससे कम के साइज़ के kidney stone सिर्फ पानी पीने से आसानी से बाहर निकल जाते हैं। लेकिन अगर नॉर्मली जो यूरेटर है, kidney से जो पाइप निकलता है, जो पेशाब की थैली को जोड़ता है, उसका जो डायमीटर है, उसकी जो गोलाई होती है वो लगभग तीन से चार एम एम के बीच होता है। तो तीन चार एम एम का kidney stone आसानी से निकल जाता है, लेकिन ये पाँच एम एम छः एम एम का अगर हुआ तो उसके फंसने के चांसेस हो जाते हैं। तो ऐसे केस में अगर आप बहुत ज़्यादा पानी पीते हो तो वो आपको बैकफायर करेगा, वो प्रॉब्लम को बढ़ाएगा, उस स्टोन को निकालेगा नहीं। कुछ लोग बियर वगैरह भी पीते हैं, ये अच्छा नहीं है, ये प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है। तो kidney stone बाहर आ चुका था, तो चूँकि वो अब kidney से जो यूरेटर का जो जंक्शन है वहाँ पे वो फंसा हुआ था, तो अब वहाँ पे थोड़ा ब्रॉड होता तो वहाँ पे फंसने के चांसेस हैं। अब उसके और कहाँ फंसने के चांसेस थे, जहाँ पर वो यूरेटर पेशाब की थैली से जुड़ता है, यूरिन ब्लैडर से जुड़ता है, या यूरेथ्रा जहाँ से यूरिन बाहर निकलता है। तो अब मैंने प्रीवियस प्रिस्क्रिप्शन, फर्स्ट प्रिस्क्रिप्शन के साथ मैंने ऐड किया hydrangea mother tincture. Hydrangea mother tincture kidney stone को ब्रेक करने की सबसे अच्छी दवाई है। चूँकि जो कॉज था hydronephrosis को बाहर आ चुका था और उसका पता लग चुका था, तो अब वो दोबारा कहीं ना फंसे, इसलिए हाइड्रेंजिया बहुत ज़रूरी था। तो मेरा सेकंड प्रिस्क्रिप्शन था Apis mellifica six, Berberis vulgaris mother tincture और हाइड्रेंजिया मदर टिंचर और मैगफॉस एसओएस। थोड़े समय के बाद पेशेंट का फीडबैक आया, उनके वाइफ का फीडबैक आया कि लगा है कि कुछ यूरिन से निकला है। मैं आश्वस्त हो गया कि स्टोन ब्रेक हुआ है और वो निकला है। दो हफ्ते बाद, यानी ट्रीटमेंट शुरू करने के एक महीने के बाद, जब उन्होंने सेकंड अल्ट्रासाउंड कराया तो कोई स्टोन नहीं था, कोई hydronephrosis नहीं थी, कोई हाइड्रोयूरेट्रोनेफ्रोसिस नहीं था। ये ठीक हो चुका था केवल एक महीने में, केवल 28 दिनों में, और सिर्फ होम्योपैथी से। पेशेंट ने कुछ भी और नहीं लिया, कोई दूसरा ट्रीटमेंट नहीं लिया। उन्होंने सिर्फ मेरे ऊपर भरोसा किया, उन्होंने सिर्फ होम्योपैथी पे भरोसा किया और होम्योपैथी ने उन्हें निराश नहीं किया। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही डिफ़िकल्ट केस था। तो जब भी आप स्टोन सस्पेक्ट करें, जब लगे कि स्टोन हो रहा है, तो तत्काल आप किसी अच्छे होम्योपैथ के पास जाएं और होम्योपैथिक मेडिसिन लें। आप निराश नहीं होंगे। आप खुद पे एक्सपेरिमेंट ना करें कि हमने बियर पी लिया, पानी पी लिया, स्टोन निकल जाएगा। आप इन पेशेंट की तरह बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो दोस्तों, होम्योपैथी काम करती है, बहुत ही बढ़िया काम करती है। बस ज़रूरत है होम्योपैथी पे भरोसा करने की, एक अच्छे क्वालिफाइड डॉक्टर की और एक अच्छे डायग्नोसिस के साथ अच्छी मेडिसिन की। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं बहुत जल्द आपके सामने आऊँगा एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक अपने आप को सुरक्षित रखें, घर पे रहें, कोरोना से बच के रहें। नमस्कार।